Anganwadi में धूम।
अस्सलामुअलैकुम। हम हफ़्ते के तीन दिन आंगनवाड़ी में छोटे ग्रुप में बच्चों के साथ सरगर्मियाँ करेंगे। पीर, बुध और जुम्मा के दिन 45 मिनट की सरगर्मियाँ होंगी, जिसमें हाज़िरी, नज़रसानी या दोहराना, बच्चों के गाने कहानी, अदद हुर्फ पढ़ना और होमवर्क होगा। अब हम बच्चों के साथ हफ़्ते में तीन दिन कौन कौन सी सरगर्मियाँ करने वाले हैं, इसके बारे में जानेंगे। आइए जानते हैं पीर के रोज़ की जाने वाली सरगर्मियों के बारे में। हाज़िरी, बच्चों का नाम पुकारे जाने पर अपनी जगह खड़े होकर अस्सलामुअलैकुम टीचर बोलने के लिए मालूमात दें। अब हम सब मिलकर क्या करने वाले हैं, इसके बारे में बच्चों से बातचीत करें। इसके बाद बच्चों को वर्जिश करवाएँ। आप बच्चों को कागज़ पर फूल की तस्वीर बनाकर दें और इसमें मनपसंद रंग भरने के लिए कहें। इसके बाद मछली जल की रानी है, बच्चों को इस गाने को गाने के लिए कहें। आप पुराने अखबार का इस्तेमाल करके बच्चों से छोटे गोले बनवाएँ। इसके बाद अददों के चार्ट का इस्तेमाल करके अदद पढ़ने की सरगर्मी करवाएँ। आखिर में बच्चों की कॉपी पर दायरा बनाकर दें और इसमें मनपसंद रंग भरकर लाने का होमवर्क दें। बुध के रोज़ की जाने वाली सरगर्मियाँ। हाज़िरी, बच्चों का नाम पुकारे जाने पर अपनी जगह खड़े होकर यस टीचर बोलने के लिए मालूमात दें। इसके बाद बच्चों को दायरे के अंदर बाहर कूदने की सरगर्मी करवाएँ। इसके बाद पीर को हमने कौन सी सरगर्मियाँ की थी, इसके बारे में बच्चों से पूछें और बातचीत करें। आप हमारे आसपास दस्तयाब चीज़ों का इस्तेमाल करके छोटी बड़ी चीज़ों की पहचान करवाएँ। इसके बाद कछुआ और खरगोश कहानी बच्चों को सुनाएँ। आप बच्चों को बाल्टी से दूर खड़ा करके बाल्टी में बच्चों को गेंद डालने की सरगर्मी करवाएँ। इसके बाद हुर्फ़ों के चार्ट का इस्तेमाल करके हुर्फ पढ़ने की सरगर्मी करवाएँ। आखिर में पीर के दिन दिया गया होमवर्क चेक करें। जुमा के रोज़ की जाने वाली सरगर्मियाँ।
हाज़िरी, बच्चों का नाम पुकारे जाने पर अपनी जगह खड़े होकर प्रेजेंट टीचर बोलने के लिए मालूमात दें। इसके बाद म्यूज़िकल ताली की सरगर्मी बच्चों को करवाएँ। जैसे बच्चों से कहें, अगर थाली पर चम्मच आहिस्ता बजे तो ताली आहिस्ता बजाएँ और थाली पर चम्मच तेज़ बजे तो ताली तेज़ रफ्तार में बजाएँ। अब बुध को हमने कौन सी सरगर्मियाँ की थी, इसके बारे में बच्चों से पूछें और बातचीत करें। इसके बाद बच्चों को ज़ाती तारुफ़ देना सिखाएँ, जैसे इनका नाम, उम्र, कहाँ रहते हैं, कौन से स्कूल में और किस जमात में पढ़ते हैं वगैरह। अब बारिश आई छम छम छम, बच्चे को इस गाने को गाने के लिए कहें। इसके बाद बच्चों को जिस्म के आज़ा यानी हिस्सों के नाम और इसके काम बताएँ, जैसे नाक, हम नाक से सांस लेते हैं, आइए हम सब लंबी सांस लें। इसे कुछ देर रोक रखें। अब आहिस्ता आहिस्ता सांस छोड़ दें। इस तरह जिस्म के दूसरे आज़ा से हम कौन कौन से काम करते हैं, इसके बारे में बच्चों को बताएँ। इसके बाद अददों के चार्ट का इस्तेमाल करके अदद पढ़ने की सरगर्मी करवाएँ। आखिर में बच्चों को चूड़ी की मदद से दायरा बनाकर लाने का होमवर्क दें। बच्चों के साथ की गई सरगर्मियों के तजुर्बात हमें ज़रूर बताएँ। शुक्रिया।